काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं कि हमारी बैठने की कुर्सी कैसी होनी चाहिए। तो आइए आज हम बात करते हैं बैठने की कुर्सी के बारे में। सबसे ज़रूरी चीज़ जो आपके बैठने की कुर्सी में होनी चाहिए वो है हैंड सपोर्ट, कि जब भी आप बैठे हैं आपके दोनों हाथ इस पर अच्छे से सपोर्टेड हों। दूसरी ज़रूरी चीज़ है कि आपकी इस कुर्सी में नीचे की कमर को सपोर्ट करने के लिए इस जगह पे कम से कम बैक का एक पोर्शन नीचे तक आना चाहिए, ताकि जब आप बैठे हैं तो आपकी लोअर बैक वेल सपोर्टेड है। तीसरी ज़रूरी चीज़ है कि ये कर्व होना चाहिए लोअर बैक में। इस कर्व को हम कहते हैं लॉर्डोटिक कर्व। तो ये हमारी बैक को यहाँ नीचे से पूरा अच्छे से सपोर्ट करता है, तो ये कर्व होना बहुत ज़रूरी है। चौथी चीज़ जो हमारी कुर्सी का स्लांट है, ये जो है करीब 110 डिग्री होना चाहिए। अगर कुर्सी एकदम सीधी है वो भी कमर के लिए अच्छी नहीं है, और बहुत ज़्यादा अगर टिल्टेड है या स्लांट बहुत ज़्यादा है वो भी कमर के लिए अच्छा नहीं है। तो 110 डिग्री का स्लांट सबसे अच्छा है। पांचवी चीज़, जब भी कोई बैठता है तो अपर बैक जो है वो यहाँ तक सपोर्ट होनी चाहिए। अगर ये यहाँ तक सपोर्ट नहीं हो रही है, छोटी है, तो उससे भी कमर दर्द बढ़ता है, क्योंकि कमर आधी ही सपोर्टेड रहती है। नेक्स्ट ज़रूरी चीज़ है, जिस भी कुर्सी को आप सेलेक्ट करें उसमें थोड़ा सा ये मूवमेंट ज़रूर होना चाहिए आगे पीछे होने का। अगर ये मूवमेंट हो रहा है तो जब आप रिलैक्स होकर बैठे हैं आप पीछे आराम से बैठ सकते हैं, और जब आप काम कर रहे हैं तो इसी पोजीशन में कुर्सी की आप आगे की तरफ झुक के काम करना या लिखना वो कर सकते हैं। Next most important thing is, जब आप बैठते हैं तो आपके पैर जो हैं वो ज़मीन पे सपोर्टेड होने चाहिए, वेल ग्राउंडेड जिसे हम कहते हैं। तो इस तरह से जब आपके पैर ज़मीन पे सपोर्ट हैं तो लोअर बॉडी का वेट जो है ये ज़मीन पे आपका अच्छे से सपोर्ट हो जाता है। अगर आपके पैर लटक रहे हैं आपकी कुर्सी में तो उससे भी कमर दर्द होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। नेक्स्ट जो सबसे ज़रूरी चीज़ और लास्ट चीज़ है इस वीडियो की वो ये कि जब भी आप कुर्सी पे लंबे समय के लिए बैठ रहे हैं या आपको ऑफिस का ज़्यादा काम करना है तो हर 40 से 45 मिनट में आपको इस तरह कुर्सी से खड़े होके एक चक्कर ऐसे ज़रूर लगाना चाहिए। जब आप ये चक्कर लगाते हैं, बीच में अपनी कमर को आप थोड़ा रिवर्स स्ट्रेच भी ज़रूर करें, या फिर थोड़ी अगर आप स्ट्रेचिंग करें हर 40 से 45 मिनट में उठ के, तो ये भी आपकी कमर के लिए बहुत अच्छी है और लंबे समय तक बैठे रहने से जो स्पाइन की डिस्क पे दबाव आता है उसको आप अवॉइड कर पाएंगे। Thank you.